जय हिंद। आज की इस वीडियो में DOL STARTER बनाना बताएंगे with under over voltage relay and phase reverse relay. तो इस STARTER का हम इस वीडियो में पावर वायरिंग बताएंगे, control wiring with UV OV and PR relay. PR means phase reverse relay. और STARTER बनाने के बाद उसको MOTOR के साथ कैसे कनेक्ट करेंगे वो भी हम बताएंगे। आ, साथ में ऑन ऑफ ट्रिप और तीनों फेस का इंडिकेशन, आर वाई बी फेस का इंडिकेशन कैसे कनेक्ट करेंगे इंडिकेटिंग लैंप वो बताएंगे। इस STARTER में क्या-क्या मटेरियल यूज किया गया है वो हम बताएंगे और उस मटेरियल के बारे में पूरी जानकारी देंगे। उसके बाद जो जितने भी STARTER में मटेरियल यूज हुआ है उस कंपोनेंट को हम कैसे अरेंज करेंगे, माउंटिंग कैसे करेंगे ताकि कम से कम वायर का ज़रूरत पड़ेगा। तो इस वीडियो को आप शुरू से अगर लास्ट तक देख लेते हैं तो ये सारे चीज़ आपको बहुत ही आसानी तरीके से समझ में आ जाएगा। तो प्लीज़ हमारे चैनल को अभी सब्सक्राइब नहीं किए हैं या पहली बार अगर हमारे चैनल को विजिट किए हैं तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिए और इस वीडियो को लास्ट तक देखिए ताकि आपके आ, सारे डॉट्स क्लियर हो और अच्छी तरह से सारी जानकारी मिल सके। तो ये थ्री पोल MCB हमने यूज किया है। MCB के बारे में आपको पता ही होगा। MCB आ, आ, ये एक स्विच है और ये ओवर ओवरलोड पे काम करता है। Power Contactor यूज किया है। Power Contactor एक स्विचिंग डिवाइस है। जनरली ये इलेक्ट्रिकली ऑपरेट होता है। ओवरलोड रिले, उसके बाद ये अंडर ओवर वोल्टेज रिले है। सिंगल पोल MCB यूज किया है, इसको हमने कंट्रोलिंग में यूज किया है। Start sorry off push button या stop push button green colour का, स्टार्ट पुश बटन या ऑन पुश बटन यूज किया है। तो ये जो ऑन पुश बटन होता है वो एनओ ब्लॉक के साथ यूज किए हैं इस STARTER में। और जो रेड कलर का पुश बटन है, स्टॉप पुश बटन, वो एनसी ब्लॉक के साथ हमने यूज किया है। उसके बाद तीन इंडिकेशन लैंप है, रेड, ग्रीन और एम्बर का। तो जो रेड कलर का लाइट है उसको हमने इसमें लिया है ऑन इंडिकेशन के लिए, ग्रीन कलर का जो लाइट है वो ऑफ के लिए, और ट्रिप का जो लाइट है वो इसमें एम्बर कलर से हमने दिखाया है। उसके बाद तीन लाइट और हमने यूज किया है जिससे तीनों फेस का इंडिकेशन हम इस STARTER में दिखाएंगे। आर से रेड, वाई येलो कलर का जो है वो वाई फेस के लिए और ब्लू कलर का बी फेस के लिए। उसके बाद पावर और कंट्रोल वायर वो आवश्यकता के हिसाब से आपको यूज करना है। कंट्रोल वायरिंग के लिए जनरली 0.5 स्क्वायर एम एम, मतलब आधा स्क्वायर एम एम का वायर आप इसमें यूज करिए, वो सफिशियंट है। लेकिन जो पावर वायर है वो आपको MOTOR के रेटिंग के हिसाब से यूज करना है।
तो इतने सारे कंपोनेंट इसमें यूज हुआ है इस STARTER में। ये Power Contactor है और इसके जो ऊपर की तरफ है L one, L two, L three. तो इस STARTER में हमने इधर एल वन, एल टू पे इनकमिंग सप्लाई कनेक्ट किया है और जो टी वन, टी टू और टी थ्री है उस पर आउटगोइंग कनेक्ट किया है। तो कॉन्टेक्टर में ऐसा कुछ नहीं है कि एल वन, एल टू पे इनकमिंग ही कनेक्ट करना है और T one, T two, T three पे आउटगोइंग ही कनेक्ट करना है। आप इसको किधर भी इनकमिंग का कनेक्ट कर सकते हैं और किधर भी आउटगोइंग कनेक्ट कर सकते हैं। ये जो कॉन्टेक्टर है ये जस्ट लाइक एक स्विचिंग डिवाइस है। इसके कॉइल पे अगर आप सप्लाई दे देंगे तो ये कॉन्टेक्टर ऑन हो जाएगा और कॉइल का सप्लाई बंद कर देंगे तो ये कॉन्टेक्टर ऑफ हो जाएगा। तो ये एक इलेक्ट्रिकली ऑपरेटेड स्विच है। इसके जो तेरह नंबर और चौदह नंबर है वो इसके एनओ कॉन्टेक्ट है और एनओ कॉन्टेक्ट का सिंबल कुछ इस टाइप का होता है। और इसके जो ए वन ए टू है ये कॉइल है, कॉन्टेक्टर का कॉइल। इसी कॉइल पे सप्लाई देने पे ये कॉन्टेक्टर ऑन हो जाता है और जब सप्लाई बंद करते हैं तो ये कॉन्टेक्टर ऑफ हो जाता है। तो ये जो कॉन्टेक्टर है और इस STARTER में जो भी हमने इंडिकेटिंग लैंप हो या Power Contactor हो, उन सारे के coil voltage 230 से 240 वोल्ट के रेंज का है। मीन्स अगर आप इस STARTER में जो भी कंपोनेंट यूज हुआ है, जैसे इंडिकेटिंग लैंप है, तो उस पर फेस न्यूट्रल ही आपको देना है। कॉन्टेक्टर है, कॉन्टेक्टर के कॉइल पे फेस और न्यूट्रल ही देना है। 21 नंबर और 22 नंबर इसके एनसी कॉन्टेक्ट है। तो एनओ और एनसी कॉन्टेक्ट का यूज कहाँ कहाँ होगा वो मैं आगे बताऊंगा कंट्रोल सर्किट में। उसके बाद देखिए एनसी कॉन्टेक्ट का सिंबल कुछ इस टाइप का होता है और ये जो सिंबल अभी डिस्प्ले हुआ है जिसके ऊपर L one, L two, L three और T one, T two, T three लिखा है, ये कॉन्टेक्टर के पावर कॉन्टेक्ट का सिंबल है। तो कॉन्टेक्टर में टोटल देखे के हिसाब से तो तीन टाइप का सिंबल हो गया। एक तो कॉन्टेक्टर के कॉइल का सिंबल हो गया, एक पावर कॉन्टेक्ट का सिंबल हो गया और एक एन ओ एन सी का सिंबल हो गया। उसके बाद इसमें हमने यूज किया है ओवरलोड रिले। तो इसके ऊपर L one, L two, L three है जिसमें इनकमिंग सप्लाई कनेक्ट होना है और जो नीचे है इसके T one, T two, T three है, इसमें आउटगोइंग सप्लाई कनेक्ट करना है। तो ओवरलोड में नेसेसरी है कि जिधर इनकमिंग है उधर ही आपको इनकमिंग कनेक्ट करना है और जिस तरफ आउटगोइंग है उधर आउटगोइंग ही कनेक्ट करना है। मीन्स एल वन एल टू की तरफ इनकमिंग देना है और T one, T two, T three के तरफ आउटगोइंग देना है।
इसका जो 97 और 98 नंबर कॉन्टेक्ट है वो इसके एनओ कॉन्टेक्ट है। एनओ कॉन्टेक्ट हम फीडबैक के लिए, ओवरलोड के फीडबैक के लिए या ट्रिप इंडिकेशन के लिए यूज करते हैं। इसके बाद 95, 95 और 96 जो है वो इसके एनसी कॉन्टेक्ट है और इसको कंट्रोल सर्किट में यूज किया जाता है। और उसके बाद ये जो करंट लिमिट सेटिंग है, इससे आप MOTOR के रेटिंग के हिसाब से इसका करंट सेट कर सकते हैं। ये कैसे करंट सेट होता है, आ, कितने साइज के MOTOR के लिए, कितने रेटिंग के MOTOR के लिए कितने पे ओवरलोड को सेट करना है, वो हम किसी और वीडियो में बता देंगे। इसमें अगर बताने लगेंगे तो वीडियो बहुत लंबा हो जाएगा। उसके बाद अगर आप इस ओवरलोड रिले पे देखेंगे तो एक रीसेट का बटन है और एक स्टॉप का बटन है। तो किसी भी टाइम अगर MOTOR आपका चल रहा है, इस स्टॉप बटन को आप दबाते हैं तो वो MOTOR बंद हो जाएगा, मीन्स STARTER ऑफ हो जाएगा। और ये जो रीसेट है, रीसेट होता क्या है, अगर आप ओवरलोड रिले को अगर मैनुअल में डाले हुए हैं, इस ओवरलोड रिले में ऑटो और मैनुअल दोनों का ऑप्शन होता है। मैनुअल में अगर डालते हैं और MOTOR ओवरलोड के हो जाता है, उसके कारण जब रिले ट्रिप होता है तो रिले तो मैनुअल में होता है तो ऑटोमेटिक रीसेट होगा नहीं, तो उस केस में आपको इस बटन को प्रेस करके ओवरलोड रिले को रीसेट करना पड़ेगा। उसके बाद ये जो है ये अंडर ओवर वोल्टेज रिले है। इसमें देखेंगे ऊपर तो L one, L two, L three और न्यूट्रल लिखा हुआ है। तो इसमें एल वन के जगह आर फेस, एल टू के जगह वाई फेस और एल थ्री के जगह न्यूट्रल, सॉरी एल थ्री के जगह बी फेस और एन के जगह न्यूट्रल कनेक्ट कर देना है। उसके बाद इसके जो पंद्रह नंबर कॉन्टेक्ट है वो कॉमन है, सोलह नंबर एन सी है और अठारह नंबर एन ओ है। उसी तरह जो पच्चीस नंबर है वो कॉमन है, छब्बीस नंबर एन सी और अट्ठाईस नंबर एन ओ है। तो ये जो कॉन्टैक्ट हो गया ये टू चेंज ओवर का कॉन्टैक्ट हो गया। और ये जो चेंज ओवर का सिंबल कुछ इस टाइप का होता है। इसमें पंद्रह नंबर कॉमन हो गया, सोलह नंबर एन सी और अठारह नंबर एन ओ। तो इस रिले को और आपको अच्छी तरह से समझना है तो मैंने इस पर एक अलग से वीडियो बनाया हुआ है, उस वीडियो का लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में डाल दिया है और ऊपर आई बॉल में भी डिस्प्ले हो रहा है। तो ये वाला वीडियो ख़त्म होने के बाद आप उस वीडियो को ज़रूर देखिए ताकि आपको इस रिले के बारे में पूरी जानकारी मिल सके। और अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लें। ये ओवर, ये जो रिले है डिस्प्ले पे जो दिख रहा है ये ओवर वोल्टेज के केस में MOTOR को प्रोटेक्ट करेगा, अंडर वोल्टेज के केस में भी प्रोटेक्ट करेगा और phase reverse P R, P R मैंने शॉर्टकट में लिखा था, वो पी आर का मतलब हुआ फेज रिवर्स। तो फेज रिवर्स होने पे वो MOTOR उल्टा चलने लगेगा, तो वो इस MOTOR को उल्टा नहीं चलने देगा, उससे भी आपको प्रोटेक्शन मिलेगा। और प्लीज़ प्लीज़ हमारे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिए और अपना फीडबैक ज़रूर डालिए। वीडियो अगर आपको अच्छा लग रहा है तो प्लीज़ लाइक ज़रूर कीजिए। अगर आपके मन में कोई क्वेश्चन है तो कमेंट ज़रूर करिए। तो इस तरह जो मेन मेन कंपोनेंट था उसका मैंने सारा वर्किंग बता दिया और इनको सारा अरेंजमेंट करना है। जो ये अरेंजमेंट है, ये अरेंजमेंट मतलब आपको इस ढंग से करना है ताकि इसमें कम से कम वायर यूज हो, तो वो आपको अपना खुद कॉमन सेंस लगाना होगा। फिर भी मैंने अपने हिसाब से इसमें जो मटेरियल अरेंज किया हुआ है उसमें इस हिसाब से अगर आप करेंगे तो कम से कम आपका वायर यूज होगा। तो पहला M C B D I N rail है, उस पर हमने MCB फिट कर दिया और ये को ओवरलोड और कंटेक्टर इसको मैंने एक ही साथ फिट फिक्स कर दिया है। जो कंटेक्टर का आउट आउटपुट है टी वन टी टू, उसके साथ मैंने ओवरलोड रिले का एल वन एल टू को आ, सेट कर दिया है। ऐसा करने से आपको ओवरलोड रिले के लिए अलग से बेस माउंटिंग बेस नहीं लेना पड़ेगा और वायर का भी बचत हो जाएगा। ये जो है ये under over voltage relay over voltage relay हो गया और MCB हो गया। इस तरह अगर देखेंगे तो जनरली जो है करीब करीब आ, सारे कंपोनेंट का अरेंजमेंट हो गया DIN रेल पे। उसके बाद हम इसमें पावर वायर कनेक्ट करते हैं। MCB के इनपुट में आर वाई और बी कनेक्ट कर दिया और इसके आउटपुट से तीनों फेस निकाल के कॉन्टेक्टर के एल वन एल टू पे वायर कनेक्ट कर दिया। एल वन पे हो गया आर फेस, एल टू पे वाई फेस और एल थ्री पे बी फेस। उसके बाद ओवरलोड तो इसमें ऑलरेडी सेट है, तो ओवरलोड के रिले के आउटपुट से वायर निकाला आर वाई और बी, और ये वायर जो है ये MOTOR के साथ कनेक्ट होगा। वो मैं ये इसके कंट्रोल और पावर सर्किट पूरा होने पे मैं उसको भी कांटेक्ट करके बताऊंगा। तो अभी डिस्प्ले पे जो वायरिंग देख रहे हैं ये पूरा STARTER का पावर वायरिंग कंप्लीट हो गया। अब हम इसके कंट्रोल वायरिंग शुरू करते हैं। तो पहले हमने ये न्यूट्रल को कंडक्टर कॉइल ए टू के साथ कनेक्ट कर दिया और जो थ्री फेस MOTOR होता है उसको चलने के लिए न्यूट्रल का ज़रूरत नहीं होता है, केवल आप तीन फेस दे देंगे थ्री फेस MOTOR पे तो वो चालू हो जाएगा, रन करने लगेगा। अब उसके बाद जो ये रिले है अंडर ओवर वोल्टेज रिले, इस पर हमने तीनों फेस कनेक्ट कर दिया, एल वन के एल टू और एल थ्री और न्यूट्रल, मतलब तीनों फेस और न्यूट्रल इसमें कनेक्ट हो गया। ये जो L one L two L three और न्यूट्रल के साथ वायर कनेक्ट है ये इसको सेंसिंग वोल्टेज देता है। इसी वोल्टेज के हिसाब से ये रिले काम करता है। ये रिले इसी वायर से वोल्टेज सेंस करता है कि किसमें अंडर वोल्टेज हो रहा है या ओवर वोल्टेज हो रहा है या फेस उल्टा हो रहा है। तो ये कनेक्ट करना बहुत ही ज़रूरी है और इसको इंश्योर करना है कि इस पर तीनों फेस और न्यूट्रल आ रहा है या नहीं। अगर ये तीनों फेस और न्यूट्रल आएगा तभी ये काम करेगा। अगर जो भी फॉल्ट आएगा तो इसमें एलईडी लगा हुआ है, वो एलईडी ग्लो करने लगता है। अब ये हमने तीन लाइट लिया है आर वाई बी, ये तीनों फेस के इंडिकेशन के लिए है। आप चाहे तो इसको लगा सकते हैं, नहीं चाहे तो नहीं भी लगा सकते हैं। इसको लगाने से एक फ़ायदा होगा कि जितने भी ये जो डी I N rail पे लगा है वो सारे कंपोनेंट अंदर फिक्स होता है और ये लाइट ही और पुश बटन ही केवल बाहर रहता है। तो अगर कोई फेस नहीं आ रहा है तो उस केस में इनमें से जो फेस नहीं आ रहा है, मान लीजिए ब्लू फेस नहीं आ रहा है तो ब्लू फेस वाला एलईडी ग्लो नहीं करेगा, उससे आपको पता चल जाएगा कि ब्लू फेस नहीं आ रहा है। उसके बाद जो है रेड, ग्रीन और एम्बर कलर का लाइट है, तो उसके बारे में मैं बता ही चुका हूँ पहले। ऑन ऑफ और ट्रिप के लिए ये लाइट यूज किया है। ये रेड कलर का पुश बटन है, ये एनसी ब्लॉक के साथ है, इसको STARTER को ऑफ करने के लिए यूज करेंगे। और जो ग्रीन कलर का लाइट है ये एनओ ब्लॉक के साथ है, इसको हम STARTER को ऑन करने के लिए यूज करेंगे। अब इसके वायरिंग शुरू करते हैं। तो ये सिंगल पोल MCB पे हमने रेड कलर का वायर कनेक्ट कर दिया। आप तीनों फेस में से कोई एक फेस ले सकते हैं, तो चाहे आर ले ले, वाई ले ले या बी ले ले। हमने इसमें आर फेस लिया है तो MCB के इनपुट में सिंगल पोल वाले में कनेक्ट कर दिया है और इसके आउटपुट से वायर निकाल के जो ये रिले है वोल्टेज मॉनिटरिंग रिले, वोल्टेज ही मॉनिटर कर रहा है, अंडर ओवर वोल्टेज रिले, उसके कॉमन पे कनेक्ट कर दिया। कुछ दोस्तों ने मुझे कमेंट किया था एक वीडियो में कि ये सिंगल पोल MCB क्यों यूज किया जाता है कंट्रोल सर्किट में। तो ये दोस्त, ये जो सिंगल पोल MCB है ये कंट्रोल सर्किट को प्रोटेक्ट करने के लिए यूज होता है। अगर आप ये इस MCB को यूज नहीं करेंगे तो कंट्रोल सर्किट में कोई फॉल्ट आएगा तो मेन MCB जो है आपका वही ट्रिप हो जाएगा, उससे आपको पता नहीं चल पाएगा कि पावर सर्किट में प्रॉब्लम है या कंट्रोल सर्किट में। अब आगे बढ़ते हैं, उसके रिले के 26 नंबर से वायर निकाल के और ओवरलोड रिले के एनसी कॉन्टेक्ट पे एक तरफ कनेक्ट करेंगे और दूसरी तरफ से वायर निकाल के इसको स्टॉप पुश बटन पे कनेक्ट कर देंगे। तो रिले चाहे आप कितना भी यूज कर ले, कंट्रोल सर्किट के लिए आपको एनसी कॉन्टेक्ट यूज करना है। और इसमें मैंने दो रिले यूज किया है, एक अंडर ओवर वोल्टेज रिले, ये वोल्टेज सेंसिंग है, और जो ओवरलोड रिले है ये करंट सेंसिंग है। तो जो इनके कॉन्टेक्ट है एनसी कॉन्टेक्ट, इसको मैंने सीरीज में लिया हुआ है।
और जो स्टॉप पुश बटन से के आउटपुट से निकाल के मैंने वायर स्टार्ट कर दिया। ये जो स्टॉप पुश बटन या ऑफ पुश बटन बोले, ये एनसी ब्लॉक होता है इसके साथ। जैसे ही इसको हम पुश करेंगे तो ये कॉन्टैक्ट एनओ बन जाता है। और जो ये स्टार्ट पुश बटन है ये एनओ ब्लॉक के साथ होता है। जब इस बटन को पुश करेंगे तो ये एनसी बन जाएगा। अब इसके आउटपुट से वायर निकाल के कॉन्टेक्टर के ए वन पे कनेक्ट कर देंगे। तो ये देखिए करीब करीब कंट्रोल सर्किट पूरा हो गया। इस केस में अगर आप स्टॉप पुश बटन या को दबाएंगे तो कुछ नहीं होगा, लेकिन ये सिंगल पोल MCB और जो थ्री पोल MCB है उसको ऑन करके और स्टार्ट पुश बटन अगर प्रेस करते हैं तो ये कॉन्टेक्टर ऑन हो जाएगा और MOTOR के साथ अगर कनेक्ट है STARTER तो वो चालू हो जाएगा। ये तब तक ही चालू रहेगा MOTOR जब तक आप स्टार्ट पुश बटन को प्रेस करके रखेंगे, और जब आप प्रेस छोड़ देंगे, दबा के उसको छोड़ देते हैं वापस, तो वो वापस बंद हो जाएगा। तो ये ऐसा ना हो, इसके लिए इसमें एक होल्डिंग कंटेक्ट दिया जाता है। होल्डिंग कंटेक्ट मीन्स जो Power Contactor है उसका NO contact stop push button के पैरेलल में कनेक्ट कर दिया जाता है। तो ये देखिए, ये इस हिसाब से इस सर्किट में कनेक्ट किया गया है। तो इसको एनओ कंटेक्ट के एक तरफ वायर लूप कर दिए और दूसरी तरफ से वायर निकाल के ये स्टार्ट पुश बटन के साथ पैरेलल में कनेक्ट कर दिया। तो अब ये पूरा कंट्रोल सर्किट और पावर सर्किट पूरा हो गया। उसके बाद अब लाइटिंग का करते हैं। तो जो ऑन की लाइट है वो कॉन्टेक्टर के एनओ से लेना होता है और ऑफ की लाइट कॉन्टेक्टर के एनसी से लेना होता है और जो ट्रिप की लाइट है वो ओवरलोड रिले के एनओ से लेना है। तो ये कॉन्टेक्टर जो है वन एनओ और वन एनसी का है, तो एक एनओ हमने यूज कर लिया है, तो अब इसमें एनओ नहीं है, इसीलिए जो ये ऑन की लाइटें है उसको स्टार्ट पुश बटन के साथ हम कनेक्ट कर देंगे। अब ट्रिप की लाइट को कनेक्ट करना है तो सिंगल पोल MCB से हम एक वायर उठाएंगे और ये कॉन्टेक्टर का ये जो सॉरी ओवरलोड रिले का 97 98 है उसमें से किसी एक पे हम वायर लगा देंगे और ये दूसरे तरफ से वायर निकाल के ओवरलोड रिले पे कनेक्ट, ओवरलोड रिले से निकाल के और जो ट्रिप इंडिकेशन की लाइट है उसके साथ हम कनेक्ट कर देंगे। तो ये इसके साथ ये इस तरह ट्रिप का भी इंडिकेशन हो गया। अब ऑफ का कनेक्ट करना है तो वो सिंगल पोल MCB से एक वायर उठाएंगे और जो पावर कॉन्टैक्ट है उसके एनसी कॉन्टैक्ट इक्कीस नंबर पे लगाएंगे और 22 नंबर से वायर निकाल के ये ऑफ वाली लाइट के साथ कनेक्ट कर देंगे। देखिए अब ये वायर कनेक्ट हो गया, लेकिन ये वायर कनेक्ट होने के बाद भी ये लाइटें नहीं जलेगा ऑन ऑफ की, क्योंकि इसके साथ ऑन ऑफ की वायर लाइट के साथ न्यूट्रल कनेक्ट नहीं है, इसलिए हम ये दोनों लाइट के साथ न्यूट्रल भी लूप कर देंगे। अब ये सर्किट पूरा कंप्लीट हो गया, पावर और कंट्रोल पूरा सर्किट ये कंप्लीट हो गया। अब हम इसको STARTER, इस STARTER को MOTOR के साथ कनेक्ट करेंगे। तो ये जो थ्री फेज़ का MOTOR है, इसके जो आप ये वायर CONNECTION वाला कवर खोलेंगे, जहाँ देखिए येलो ब्लिंक हो रहा है एरो, इसको खोलेंगे तो अंदर में ऐसा टर्मिनल दिखेगा। कुछ MOTOR में जो ये टर्मिनल है आप आपस में शॉर्ट किया रहता है, और जिसमें नहीं शॉर्ट कर किया होता है उसमें आपको मैं बता रहा हूँ इस हिसाब से शॉर्ट कर देना है। ये देखिए वाइट कलर की लाइनिंग से मैंने इसमें दिखा रहा हूँ कैसे शॉर्ट करना है। ये देखिए तीनों जो छः टर्मिनल थे वो शॉर्ट करके तीन टर्मिनल बन गया। तो इन तीनों टर्मिनल के साथ आपको ये STARTER का जो आउटपुट वाला वायर है ये कनेक्ट कर देना है। मीन्स रेड, येलो और ब्लू तीनों कलर की लाइट इसमें कनेक्ट कर देंगे। अगर ऐसा कनेक्ट करने पे MOTOR क्लॉकवाइज चल रहा है, मतलब घड़ी जिस डायरेक्शन में चलती है उस डायरेक्शन में अगर चल रहा है, सीधा MOTOR चल रहा है, तब तो आपको कुछ करने की ज़रूरत नहीं है। अगर MOTOR उल्टा चल रहा है तो आपको क्या करना है, STARTER को ऑफ कर देना है। उसके बाद दो वायर को आपस में चेंज कर देना, चाहे आप MOTOR के टर्मिनल से कर दे या जो ओवरलोड RELAY का आउटपुट है वहाँ से कर दे। आर आर जो रेड कलर का वायर है आर फेस, उसको वाई फेस के लग, के साथ लगा दे और वहाँ से वाई फेस खोल के निकाल दे और उसको आर फेस के लग, साथ लगा दे। आप कोई दो वायर को चेंज कर सकते हैं, आर को या बी को भी चेंज कर सकते हैं, आपस में आपस में इंटरचेंज कर दीजिए। मीन्स बी वाला वायर खोल के हटा दीजिए, आर के जगह लगा दीजिए और आर वाला वायर खोल के बी के साथ लगा दीजिए। इस तरह मैंने पूरा पावर सर्किट, कंट्रोल सर्किट और MOTOR का CONNECTION, उसके बाद लाइटिंग सर्किट भी मैंने बता दिया। और ये जो डिस्प्ले पे आ रहा है ये three phase automatic change over switch है। इसका मैं कंट्रोल और पावर सर्किट नेक्स्ट वीडियो में बताऊंगा। इससे क्या होता है कि अगर आपका लाइन कट गया तो वो ऑटोमेटिक डीजी सप्लाई पे सारा सिस्टम चलने लगता है, और जब डीजी सप्लाई पे सारा सिस्टम चलता रहेगा और लाइन आ गया तो वो ऑटोमेटिक लाइन पे, मतलब ईबी सप्लाई पे सारा सिस्टम चेंज ओवर हो जाता है। उसमें आपको कुछ करने की ज़रूरत नहीं है। इस सर्किट को आप अच्छी तरह से समझ लेंगे और ये बनाएंगे तो ये आपको ऑटोमेटिक सारा सिस्टम आ, काम करता रहेगा। तो थैंक यू, वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद और मिलते हैं आपसे हम नेक्स्ट वीडियो में। तो प्लीज़ आपको वीडियो पसंद आया तो शेयर कीजिए, लाइक कीजिए और हमारे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए।